Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Rising Ghorawal पर। मैं हूं आपका फ्रेंड परमेश्वर सिंह और इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Circle ड्रॉ करना और Circle का पैटर्न ड्रॉ करना। ओके, तो देखिए इसके लिए कोड राइट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ से इस स्प्राइट को डिलीट कर देता हूँ और मैं चूज़ करता हूँ न्यू स्प्राइट। यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ पेन। ओके, यहाँ पर देखिए आ गया पेंसिल और इस स्प्राइट को मैं इस तरह से सेट कर देता हूँ। ओके, इसके बाद मैं यहाँ पर कोड राइट करता हूँ। तो यहाँ पर मैं इवेंट्स ग्रुप पर क्लिक करता हूँ और when clicked block को ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप करता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा पेन ब्लॉक्स का। तो यहाँ पर देखिए पेन ग्रुप है नहीं, तो मैं क्लिक करता हूँ ऐड एक्सटेंशन पर और यहाँ पर देखिए पेन ग्रुप है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए पेन ग्रुप आ चुका है। इसके बाद मैं अब इन ब्लॉक्स को ड्रैग करके ड्रॉप करता हूँ। तो सबसे पहले मैं यूज़ करूँगा इरेज ऑल ब्लॉक को। ओके, इसके बाद मैं यूज़ करूँगा पेन डाउन। ओके, इसके बाद मैं ड्रैग करके ड्रॉप करता हूँ सेट पेन कलर टू और यहाँ पर मैं पेन का कलर चेंज कर देता हूँ रेड। ओके, इसके बाद मैं नेक्स्ट ब्लॉक को ड्रॉ, ड्रैग करके ड्रॉप करूँगा और वो ब्लॉक है सेट पेन साइज। ओके, और यहाँ पर मैं पेन की साइज सेट करता हूँ फाइव। ओके, इसके बाद मैं कंट्रोल ग्रुप से रिपीट ब्लॉक को ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप करूँगा और इसे रिपीट मैं करूँगा थर्टी सिक्स टाइम तक। ओके, और इसके इनसाइड में ड्रैग करके ड्रॉप करता हूँ मूव ब्लॉक को और टर्न ब्लॉक को। ओके, यहाँ पर मैं सेट करता हूँ टेन डिग्री। ओके, और इसके बाद मैं क्लिक करता हूँ इस गो बटन पर। ओके, तो देखिए इस तरह से Circle ड्रॉ हो चुका है। यदि मैं यहाँ पर आ, Circle की संख्या बढ़ाना चाहता हूँ तो मुझे यूज़ करना होगा एक और रिपीट ब्लॉक। ओके, तो मैं क्लिक करता हूँ कंट्रोल ब्लॉक पर और यहाँ देखिए रिपीट ब्लॉक है, इसको मैं ड्रैग करके यहाँ पर ड्रॉप करता हूँ और यहाँ पर मैं सेट कर देता हूँ। ओके, और यहाँ पर इसकी वैल्यू मैं सेट करता हूँ थ्री। ओके, और यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा एक और टर्न ब्लॉक। ओके, और यहाँ पर मैं इसकी वैल्यू सेट करता हूँ 120 डिग्री। ओके, इसके बाद मैं फिर क्लिक करता हूँ गो बटन पर। ओके, और अब देखिए यहाँ पर थ्री टाइम Circle ड्रॉ हो रहा है। ओके, देखिए फिर से।
ओके, मैं इन सर्कल्स की संख्या और बढ़ाना चाहता हूं तो मुझे सिंपली यहाँ पर राइट करना होगा, जैसे कि मैं सिक्स इनकी संख्या करना चाहता हूं तो यहाँ पर मैं राइट करूँगा सिक्स। ओके, और यहाँ पर मैं डिग्री की वैल्यू चेंज करके यहाँ पर ऐड करता हूँ सिक्सटी। ओके, क्योंकि आप सिक्सटी इंटू सिक्स करेंगे तो कितना आएगा, थ्री सिक्सटी। ओके, तो इसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर वैल्यू चेंज करना है। और फिर से मैं क्लिक करता हूँ गो बटन पर। ओके, देखिए अब टोटल सिक्स सर्कल्स ड्रॉ होंगे। ओके, और यदि मुझे सर्कल्स की संख्या और बढ़ानी है तो यहाँ पर मैं राइट कर सकता हूँ नाइन और यहाँ पर मैं इसकी वैल्यू चेंज करके राइट कर सकता हूँ फोर्टी। ओके, देखिए अब सर्कल्स की संख्या होगी नाइन। ओके, यदि मैं इन सर्कल्स की संख्या और बढ़ाना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं राइट कर सकता हूँ ट्वेल्व और डिग्री की वैल्यू चेंज करता हूँ थर्टी डिग्री। ओके, और फिर से मैं क्लिक करता हूँ गो बटन पर। ओके, तो अब यहाँ पर ट्वेल्व सर्कल्स ड्रॉ होंगे। ओके, और यदि मैं चाहता हूँ कि ये सर्कल काफ़ी कलरफुल हो तो इसके लिए मुझे यूज़ करना होगा पेन ब्लॉक से चेंज पेन कलर ब्लॉक को। ओके, यहाँ पर मैं इसे ड्रैग करके ड्रॉप करता हूँ और यहाँ पर मैं इसकी वैल्यू सेट करता हूँ ट्वेंटी। ओके, और फिर से मैं क्लिक करता हूँ गो बटन पर। ओके, तो अब देखिए जो सर्कल है वो काफ़ी कलरफुल आएगा। ओके, तो देखिए इस तरह से कलरफुल सर्कल बिल्कुल ड्रॉ हो चुका है। ओके बच्चों, तो ये कोड प्रॉपरली वर्क कर रहा है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप इसे नोट डाउन कर सकते हैं। ओके ओके Friends, तो इस तरह से ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.